हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज बनाएंगे Lahsooni Palak. बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी, रोटी पराठे के साथ बहुत ही यम्मी लगते हैं। और इस रेसिपी में हम ना ही यूज़ करेंगे बेसन की और ना ही यूज़ करेंगे काजू बादाम की, और इसमें क्रीम तो बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। फिर भी इतना थिक और क्रीमी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनके तैयार हो जाएंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, और इससे अच्छे लगते हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होते ही इसमें ऐड कर देंगे लहसुन के कुछ टुकड़े और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तेल बहुत ज़्यादा इसमें ना डालें। तो लहसुन का हल्का फ्राई होने के बाद इसमें ऐड कर देंगे धुले हुए पालक। पालक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले और फिर इसे धो करके ऐड कर दे। और फिर हमें पालक को अच्छे से पकाना है और इसे हमें खुले में ही पकाना है, ढक्कन ना लगाए। तो पालक पकते हुए जब आप नोटिस करोगे कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी छोड़ना चालू हो रहा है तो गैस का फ्लेम मीडियम लो कर दें और जबकि ना जब तक कि ना ये पानी पूरी तरह से सूख जाए तब तक इसे फ्राई कर ले। और ये हो जाने के बाद इसे निकाल ले और अलग से बर्तन में रख दे। फिर उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे, उसमें डाल देंगे जीरा। जीरा स्प्लैटर होते ही इसमें डाल देंगे कटे हुए लहसुन, और इसे मैंने करीब एक चम्मच जितना लहसुन काट के डाल दिया है। अब लहसुन को हमें अच्छे से पकाना है जब तक कि ना इसका पूरा कच्चा स्मेल चली जाए। फिर इसमें ऐड कर देंगे प्याज। प्याज को मैंने बारीकी से चॉप कर लिया है और इसे चॉप करने के लिए मैंने फूड प्रोसेसर का यूज़ किया है। आप चाहो तो, अगर आपके पास फूड प्रोसेसर ना हो तो आप चाकू की मदद से भी इसे चॉप करके बना सकते हो। तो प्याज को आधा फ्राई कर लेंगे, फिर उसमें ऐड कर देंगे कुछ मसाले जैसे कि जीरा, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ी सी हल्दी पाउडर, ये कलर के लिए। तो सभी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। इसको भी मैंने फूड प्रोसेसर में चॉप कर लिया है। तो टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे और सभी जो मसाला है वो टमाटर डालने से पहले ही आपको डाल देना है, नहीं तो बाद में ये अच्छे से नहीं फ्राई हो नहीं हो पाते हैं। तो टमाटर को अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ना टमाटर पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाए और इसमें से तेल हल्का सा निकलना चालू हो जाए। फिर दूसरा मसाले में हमें चाहिए भुना हुआ मूंगफली के दाने और साथ में चाहिए भुना हुआ चना। तो दोनों चीज़ों को बराबर के हिस्सों में डाल देंगे और इसका एकदम स्मूथ पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच करके दोनों को ही ले लिया है, टोटल चार चम्मच। फिर इसको डाल देंगे सीधा कढ़ाई पे और इसे डालने के बाद इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इसका फ्लेवर और ज़्यादा अच्छे आ जाए। और ये जो है ना, ये ग्रेवी को ठीक करने में काम आते हैं और भुना हुआ मूंगफली का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं इसमें।
तो इसे करीब तीस सेकेंड से एक मिनट तक हम मीडियम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और एक बार ये काम हो जाए तो फिर उसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने टोटल दो बाउल पानी डाला है। ये कप के हिसाब से नहीं है, जो दो कटोरी भर के मैंने यहाँ पर पानी डाला है। तो पहले तो एक कटोरी डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी मसाला पानी के साथ मिक्स हो जाए। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए धनिए का पत्ता और साथ में ये जो पालक हमने पहले फ्राई करके रख दिया था उसको ऐड कर देंगे और ये सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर देंगे। तो इस स्टेज में हमें नमक डालना है क्योंकि अभी तक मैंने यहाँ पर नमक का यूज़ नहीं किया है। तो पहले सभी को मिला देंगे ताकि हमें पता चले कि हमें आगे और कितना पानी डालने की ज़रूरत है। तो अभी मैं एक और कटोरी पानी इसमें ऐड कर दूंगी। तो टोटल हिसाब से यहाँ पर मैंने दो कटोरी पानी डाला है। और इसे आप जितना पतला या फिर गाढ़ा करना चाहते हो उस हिसाब से भी पानी ऐड कर सकते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा गाढ़ा बनाना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा पानी ना डालें, करीब डेढ़ बाउल पानी डालने से हो जाते हैं। फिर नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और डालने के बाद इसे मिक्स कर देंगे। और अभी इसको ढक्कन लगाकर हमें पकने देना है ताकि ये हल्का सा गाढ़ा हो जाए और ऊपर से भी तेल छोड़ना चालू हो जाए, जैसे कि आप देख सकते हो। वैसे ही इस ग्रेवी को हमने तेल में ही बनाया है, ऊपर से मूंगफली में भी तेल होते हैं, तो बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ ना करें क्योंकि वैसे ही ये तेल छोड़ना चालू कर देता है अगर ये जब ये गाढ़ा हो जाएंगे तब। तो ये हमारा बनके तैयार हो गए हैं Lahsooni Palak. इसको गर्मा गर्म सर्व कर देंगे रोटी पराठे के साथ, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। और ये रेसिपी अच्छी लगती हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।